Hello friends, welcome to back my channel. आज हम cocopeat के बारे में बात करेंगे, best way to make cocopeat and how and why to use cocopeat. और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि कैसे हम cocopeat का यूज़ गार्डन में करते हैं। ये वन के जी का ब्रिक है और ये मुझे हंड्रेड रुपीज़ में पड़ा है। आप इसको ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं, लेकिन प्रेफर कीजिए कि ऑनलाइन ना ख़रीदें। आप गार्डन जहाँ से भी आप प्लांट्स लेते हैं वहाँ पे ईज़िली मिल जाता है। ये देखने में बहुत ही हार्ड है और इसको जब हम वाटर में डाल के और इसको कुछ देर बाद ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो इतना मैंने पानी लिया हुआ है और जैसे जैसे मुझे अगर लगेगा नीड तो मैं और पानी इसमें डालती जाऊंगी। तो इसको अच्छे से डिप कर दीजिए। पहले हम cocopeat का यूज़ सिर्फ सीडलिंग के लिए ही करते थे, लेकिन अब हम अपने पॉट की मिट्टी तैयार करने के लिए भी यूज़ करते हैं, ताकि जहाँ भी हम पॉट रख रहे हैं, चाहे वो टेरेस हो चाहे बालकनी हो, वहाँ का वेट कम हो सके। इसको हाफ एन आवर के लिए हम छोड़ देते हैं और हम देखते हैं कि फिर आगे इसका क्या प्रोसेस है। हाफ एन आवर हो गए हैं, तो अगर जो भी बाकी रह गया है उसको आप हाथ से तोड़ लीजिए। मैंने इसमें पानी और मिलाया था। cocopeat एक ऐसा मीडिया है जिसमें खुद का कोई भी न्यूट्रिशन नहीं होता है, तो इसमें जब भी हम किसी सीडलिंग को या फिर हम किसी पौधे को लगाते हैं तो हमें उनको खाद प्रोवाइड करनी होती है, चाहे वो Organic हो चाहे वो केमिकल हो। आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या फिर काउडंग कंपोस्ट भी डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप किसी भी तरीके की खाद डाल सकते हैं। तो ये हो गया है। अब इसको जो है हम अच्छे से निकाल लेते हैं और जो भी इसकी आ, मिट्टी जो डस्ट इसकी नीचे रह जाएगी उसको हम फेंक देंगे। तो इस तरह से निचोड़ निचोड़ के इसको ऐसे निकाल लेना है और निकालने के बाद इसको एक बार मैं और वॉश करूँगी। आप चाहें तो दो बार वॉश कर सकते हैं, लेकिन अगर एक बार और कर रहे हैं तो वो सफिशिएंट है। तो मिलते हैं हम इसके बाद। हाँ, एक चीज़ और, अगर आप इसको सिर्फ एक ही बार वॉश कर रहे हैं तो वो उसमें आप सीडलिंग मत लगाइए, क्योंकि इसमें केमिकल भी होता है जो कि आपकी सीडलिंग को नुकसान पहुंचा सकता है। फ्रेंड्स, आप मेरा वीडियो देख तो लेते हैं लेकिन उसको लाइक और सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और ये अब मीडिया तैयार है, आप इसको गार्डन सॉइल में पॉट बनाने में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Thank you friends.